पूर्दान मंत्री नरेंद्र मूदी आज से तीन दिन के दौरे पर थाइलन जा रहे हैं इस दौरान वो आसियान भारत पूर्वी एशिया और RCEP शिखर सम्मेलनों में हिस्सा लेंगे लेकिन दुनिया भर की निगाहें बैंकॉक में होने वाली रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव एकनॉमिक पार्टनर्शिप यानी RCEP पर ठिकी है माना जा रहा है कि भारत इस पर हस्ताक्षर कर सकता है हाला कि देश में इसका काफी विरोध हो रहा है दरसल RCEP 16 देशों के बीच होने वाला मुक्त व्यापार समझोता है जिससे इन देशों के बीच होने वाले व्यापार को आसान बनाया जा सकेगा इन देशों के बीच पारसपरिक व्यापार में टैक्स की कटोती के अलावा कई तरीके की आर्थिक छूट दी जाएगी इन 16 देशों में 10 आसियान सम्हुके और 6 देश वे हैं जिनके साथ आसियान देशों का मुक्त व्यापार समझोता है तो आपको बता दे कि आज से प्रधान मंत्री मोधी का 3 दिन का थाइलेंड दौरा शुरू हो रहा है जिसमें वे RCEP पर समझोता पर दस्तकत कर सकते हैं RCEP में आयाच शुल्क हटने से भारत में विदेशी सामान डंप हो जाएगा चीन, जापान, कोरिया, न्यूजिलेंट से कैसे मुकाबला करेगा भारत ये एक बड़ा सवाल है आपको बता दे कि जिन देशों के साथ RCEP का समझोता भारत करने वाला है उनसे व्यापार घाटा लगातार भारत का बड़ा है दूद और डेरी उद्योग से जोड़े जो लोग है वो काफी चिंतित है RCEP को लेके टेक्स्टाइल और स्टील उद्योग भी बुरी तरस से प्रभावित होगा आयाच्छुलक हटने से भारत में विदेशी सामान डंप हो जाएगा तो आपको ये भी बता दे कि RCEP में 16 देशों के बीच होने वाला ये समझोता है और इन सभी देशों के साथ देश का व्यापार घाटा लगातार बड़ा है टेक्स्टाइल और स्टील उद्योग भी बुरी तरस से प्रभावित होगा RCEP समझोता होने के बाद RCEP को लेकर विपक्ष लगातार सवाल उठा रहा है भारत का जो ट्रेड डेफिसिट है वो लगबग 120 बिलियन अमेरिकी डॉलर इस समय है फ्री ट्रेड एग्रिमेंट अगर आप करेंगे RCEP के माध्यम से तो वो और जादा बढ़ेगा उससे मुद्रा स्वीती भी बढ़ेगी और भारत की अर्थ विवस्ता को चोट भी पहुँचेगी एक बहुत बड़ा कंसर्न ये है कि खेती बाड़ी जिस पर आज भी देश की 70% आबादी आधारित है हम किस प्रकार से इस समझोते के तहट किसान खेत मजदूर उसकी जिन्दगियों को प्रतिकूल तोर से प्रभावित हो जाएगी यहां तक की जो बीज है उस पर भी स्वायतता गंभीर चिंतन का विशे बन जाएगी हमारा जो डाइरी सेक्टर है दूद का जो उद्योग है वो बहुत बड़े खत्रे के अंदर पहुंच जाएगा क्योंकि विदेशी प्रोड़क्ट्स यहां डंप हो जाएंगे इसी प्रकार से जो मचली पालन के उद्योग में पूरे कोस्टल के अंदर हमारे साथी मचवारे और दूसरे लोग लगे हैं उनकी जिन्दगी और रोज मर्रा के उनके व्यवसाय पर इतना प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा कि शायद वो अपनी रोजी रोटी के लिए मजबूर हो जाएं हमारे अग्रिकल्चर प्रोड़क्ट्स सभाविक तोर से उनकी कीमतों में भारी गिरावट आएगी क्योंकि विदेशों से अग्रिकल्चर प्रोड़क्ट्स हिंदुस्तान में डंप कर दिये जाएंगे एक तीसरा पहलू है कि RCEP के बाद चाइना जिसके साथ हमारा ट्रेड बैलन्स एड़वर्स है और लगबग साथ बिलियन अमेरिकी डॉलर है वो और ज्यादा सीधे तोर से और किनी दूसरे मेंबर स्टेट्स के माध्यम से अपने सस्ते प्रोड़क्ट्स हिंदुस्तान में बेच कर हमारे स्थानिय उद्योग छोटे-छोटे लगू और मजले उद्योग वो सब बंध हो जाएंगे उनको एड़वर्सली प्रभावि करेगा। की बात हो रही है। तो साथियों यह RCEP मैं सिर्फ एक लाइन अंग्रेजी में कहूंगा there is a text to RCEP there is a context to RCEP the text of RCEP is bad the context of RCEP is worse GDP धर में गिरावट आया है। निवेश नहीं हो रहा है। निवेशकों का विश्वास तूट रहा है। और सबी ख्षेत्र आटोमोबिल, टेक्स्टाइल, छोटे उद्योग, मध्यम उद्योग, कहीं भी जाईए, किसी भी राज्य में और हाल में ही हर्याना और महराश्ट्र के चुनाव में यह मुद्दे महत्वपूर्ण थे। जब हमारे अर्थ विवस्था बुरे तिनों से गुजर रही है। आयात का उदारिकरन करना, RCEP पर हस्ताक्षर करना आत्महत्या है।